हेलो स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे हिंदी अध्याय एक। पिछले क्लास में हमने पढ़ा था रीडिंग सेक्शन में, इस बार हम पढ़ेंगे राइटिंग सेक्शन को। तो देखिए स्टूडेंट्स, रीडिंग सेक्शन वो होता है जहाँ पे कि हम सिर्फ पढ़ करके और उसका जो है डेफिनेशन समझते हैं, और राइटिंग सेक्शन वो होता है जिसमें कि लिखने के लिए रहते हैं, यानी कि जो एक्सरसाइज होते हैं और क्वेश्चन आंसर्स होते हैं। सो स्टूडेंट्स आइए देखिए यहाँ पे अभ्यास है, उसके बाद है अभिव्यक्ति मूल्यांकन, श्रुतलेख। देखिए यहाँ पे कुछ शब्द दिए हुए हैं और इनके जो कठिन शब्द हैं इनके हमें अर्थ जानने हैं। तो जैसा कि आप पहले भी पढ़ चुके हैं लेसन को रीडिंग सेक्शन में, फिर भी हम एक बार यहाँ बताते हैं। देखिए यहाँ पे हिमगिरि है। हिमगिरि का मतलब होता है कि पर्वत की चोटी, पर्वत का शिखर। मंद मतलब धीमा, संवारना मतलब सजाना, अमराई मतलब आमों का बगीचा, अमृत मतलब जो सुधा, सुधा को भी अमृत बोलते हैं, और रत्न राशि मतलब रत्नों का भंडार। राशि यानी बहुत बड़ा भंडार होता है और रत्न है तो रत्नों का भंडार। अभियान मतलब आंदोलन। तो ये ये हो गए। अब आते हैं मौखिक प्रश्न में। तो मौखिक प्रश्न में बच्चों आप लोग देखिए यहाँ पे कम है किस देश की शान निराली है। तो आप लोगों को बताइए किस देश की शान निराली है? भारत देश की शान निराली है। अब देखिए यहाँ पे भारत के किस दिशा में हिमालय है, तो आप लोगों ने पढ़ा है इसमें कि, तो स्टूडेंट्स देखिए जैसा कि हमने पढ़ाया है पिछले क्लास में कि उत्तर की तरफ हिमालय है, बाकी तीन तरफ सागर हैं। अब देखिए समुद्र ने भारत को कितनी ओर से घेरा हुआ है, तो अभी अभी हमने बताया कि उत्तर की तरफ हिमालय है लेकिन बाकी तीन तरफ समुद्र है। तो यहाँ पे क्या होगा, समुद्र ने भारत को तीन ओर से घेरा हुआ है। अब यहाँ पे देखिए बोल रहा है भारत के किन्हीं चार महान लोगों के नाम बताइए। तो स्टूडेंट्स आप लोग किन्हीं चार लोगों के महान, चार महान लोगों के नाम बताइए। आप उसमें लिख सकते हैं सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी, भगत सिंह, राजगुरु, बहुत सारे महान लोग हुए भारत में, लेकिन आपको चार ही बोला जा रहा है तो आप चार लिख सकते हैं कोई से भी। अब आते हैं यहाँ पे देखिए सही गलत, नीचे दिए गए प्रश्नों के सही उत्तर पर ठीक का निशान लगाइए। देखिए क्या करना है, सही उत्तर पर ठीक का निशान लगाना है, है ना। तो अब यहाँ पे देखिए हर एक के तीन तीन विकल्प दिए हुए हैं।
धरती का स्वर्ग किसे कहा गया है? तो जग को कहा गया है नहीं, धरती को नहीं, क्योंकि यहाँ पे सवाल ही है धरती का स्वर्ग किसको कहा गया है? भारत देश को। तो हम यहाँ भारत देश में टिक करेंगे इधर। अब आते हैं सुख का सवेरा कौन लाता है? तो स्टूडेंट्स बताइए, सुख का सवेरा कौन लाता है? पवन लाता है, उपवन लाता है या शिखर लाता है? तो शिखर से सुख के सवेरे का कोई संबंध नहीं है। तो यहाँ पे देखिए स्टूडेंट्स, उपवन है, उपवन सुख का सवेरा लाता है, क्योंकि उपवन से बढ़िया महकती हुई हवाएं चारों तरफ फैलती हैं, इसलिए उप-, उपवन जो है सुख का सवेरा लाता है। अब आते हैं अमराई में कौन गाता है? तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे एक कोयल है, मानव है और चिड़िया है। तो अमराई में कौन गाता है? कोयल गाती है, क्योंकि मानव अमराई में नहीं गाएगा और चिड़िया तो हर जगह अपनी आवाज़ निकालती है, लेकिन वो गाती नहीं है। लेकिन कोयल की आवाज़ की तुलना गाने से की गई है। और अब आगे आते हैं, सारी दुनिया किसका नाम लेती है? तो यहाँ पे लिखा है महावीर का, गौतम गांधी का, और दोनों उत्तर सही हैं। तो यहाँ पे देखिए दोनों उत्तर सही है, महावीर भी है और गौतम गांधी का। तो यहाँ पे हम दोनों उत्तर सही है में टिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पे भारत देश महान क्यों है? तो भारत देश महान क्यों है ये बताइए, अपनी प्राकृतिक सुंदरता के कारण, भारत भूमि में पैदा हुए महान लोगों के कारण, या फिर दोनों उत्तर सही हैं। तो यहाँ पे देखिए ये दोनों उत्तर सही हैं, क्योंकि भारत देश अपनी प्राकृतिक सुंदरता के कारण भी महान है और भारत भूमि में पैदा हुए महान लोगों के कारण भी। इसलिए हम यहाँ पे दोनों उत्तर सही में टिक करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो देखिए नेक्स्ट पेज में आते हैं स्टूडेंट्स। यहाँ पे है पाठबोध और आशय स्पष्ट कीजिए, यानी इनके अर्थ लिखने हैं। आपको पहले पढ़ाया गया है, आपको अपने शब्दों में इनके अर्थ लिखने हैं और इनके अर्थ लिख करके और उसका फोटो खींचकर हमें भेजना है। उसको हम चेक करेंगे और उसके बाद फिर चेक करके आपको रिप्लाई उसका मिलेगा। तो देखिए क है और ख है, तीन दोनों के जो है इनके अर्थ लिख के भेजना है। उसके बाद कविता के आधार पर पंक्तियाँ पूरी कीजिए। तो कविता के आधार पर ये पंक्तियाँ को पूरा कीजिए। और ध्यान रहे स्टूडेंट्स, इसी महीने में एग्जाम होगा आप लोगों को, और एग्जाम में आपको ऑनलाइन एग्जाम। हेलो हाँ स्टूडेंट्स, तो देखिए यहाँ पे है ना, तो आप लोगों की परीक्षा होगी, ऑनलाइन परीक्षा होगी और उसमें एक निश्चित समय रहेगा। ऐसा नहीं होगा कि आप नकल कर पाएंगे, आप रीड किए रहेंगे, आपको याद रहेगा तो ही आप कर पाएंगे, क्योंकि वो ऑनलाइन आधे घंटे का समय मिलेगा और आधे घंटे में आपको पेपर कंप्लीट करना है। आधे घंटे बाद ऑटोमेटिक वो ऑनलाइन में बंद हो जाएगा, आपको एक्स्ट्रा समय नहीं मिलेगा। पहले से आपको सोचना होगी और उसी में आपको उसी समय पे करना है। सो ओके स्टूडेंट्स, आज की क्लास यहीं पे समाप्त होती है। लेकिन ये जितना बताया गया और इसके पिछले पेज में भी, वो भी आपको लिख करके और सेंड करना है। और जब आप फोटो खींचकर सेंड करेंगे तो इधर से हम उसे चेक करके और आपको रिटर्न भेजेंगे। Okay students, bye.